Hello guys, welcome to Piyush PCS. और आज हम लोग देख रहे हैं इतिहासकालीन प्रमुख तथ्य। आज का विषय है C.R.Formula 1944। तो चलिए देखते हैं। चक्रवर्ती राजगोपालाचारी कांग्रेस एवं मुस्लिम लीग के समझौते के पक्षधर थे। देश की सांप्रदायिक समस्या सुलझाने के उद्देश्य से 10 जुलाई 1944 को गांधी जी की स्वीकृति से उन्हें कांग्रेस तथा मुस्लिम लीग के बीच समझौते की एक योजना प्रस्तुत की, जिसे C.R.Formula कहा जाता है। इस फॉर्मूले का प्रमुख बिंदु निम्नलिखित है। मुस्लिम लीग भारतीय स्वतंत्रता की मांग का समर्थन करे, अस्थायी सरकार के गठन में कांग्रेस के साथ सहयोग की भूमिका अदा करे। द्वितीय विश्व युद्ध की समाप्ति के बाद भारत के उत्तर पश्चिम व पूर्वी भागों में स्थित मुस्लिम बहुसंख्यक क्षेत्रों की सीमा का निर्धारण करने के लिए एक आयोग का गठन किया जाए। इन क्षेत्रों में जनमत संग्रह द्वारा निर्णय किया जाए कि वे भारत से अलग होना चाहते हैं या नहीं। देश के विभाजन की स्थिति में रक्षा, संचार, यातायात या अन्य अनिवार्य विषयों पर आपसी समझौते की व्यवस्था की जाए। प्रस्ताव से संबंधित तथ्य था, उपयुक्त शर्तें तभी मानी जाएंगी जब ब्रिटेन भारत को पूर्ण स्वतंत्रता प्रदान करेगा। इस फॉर्मूले को नेताओं ने स्वीकार नहीं किया, लेकिन कालांतर में इसी फॉर्मूले के आधार पर भारत का विभाजन किया गया। राजगोपालाचारी पहले कांग्रेसी नेता थे जिन्होंने पाकिस्तान की मांग का समर्थन किया था। इसी के साथ आज का सेशन समाप्त होता है। कैसा लगा आप लोग को जरूर बताएं। जय हिंद, जय भारत।